ब्रीथिंग का पैटर्न क्या होना चाहिए?
यहाँ पे शिव बैठे हैं, यहाँ पे पार्वती बैठी हैं, एनर्जी वो जब उठ के ऊपर जाती है, जितना अच्छा वो इंटरेक्शन है, मतलब जितने वो एक दूसरे के क्लोज आते हैं, उतना अच्छा आपका लाइफ है।
कि Swarna Vigyan मनुष्य की कौन सी समस्याओं का सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाता है?
महादेव ने ये कहा कि अगर तुम Chandrama की एनर्जी के साथ सिंक में आ जाते हो तो तुम यूनिवर्स की एनर्जी के साथ सिंक में आ जाते हो। अगर आप सिर्फ मैटर है, मतलब अगर आप ऐसे बैठे हैं, बीटा लेवल में है, उस तरीके से आप कुछ भी मैनिफेस्ट नहीं कर सकते। एनर्जी से एनर्जी को बदला जा सकता है, मैटर से एनर्जी को नहीं बदला जा सकता। जब आप इनहेल करते हैं तो ये जो यूनिवर्स की प्राण ऊर्जा है उसको आप अंदर लेते हैं। माँ पार्वती ने भगवान शिव से पूछा कि हे महादेव, आप इस पूरे यूनिवर्स को कंट्रोल कैसे करते हैं? तो भगवान ने कहा कि हे देवी, मैं कुछ भी कंट्रोल नहीं करता, मैं तो सिर्फ लोगों की जो सांस है उसको कंट्रोल करता हूँ। तो आपके एनर्जी का और आपके सांसों का बड़ा गहरा रिलेशन है।
बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल बी यू पे। कैसे हो आप?
बहुत बढ़िया, thank you for inviting me Pranav.
O नहीं नहीं सर, मतलब आप जैसे गेस्ट आएंगे हमारे लिए बहुत बढ़िया है, व्यूज़ भी आएंगे हमको।
<laughs>
<laughs> और नहीं, ये तो चलो व्यूज़ वाला तो डेफिनेटली है ही हम यूट्यूबर्स के लिए, बट, uh, ये जो topic है ना, आज का जो topic है, मुझे लगता है मतलब ये मेरे लिए बिल्कुल नया है और मुझे लगता है आप लोग अगर सुनने, सुनना स्टार्ट कर दिया होगा अगर आप लोगों ने, तो आप लोगों के लिए भी बहुत अच्छा है। तो सर सबसे पहले मैं चाहूँगा जो आज मेरी प्यारी सी ऑडियंस है उनको पता लगे कि वो आज किसको सुनने जा रहे हैं।
सो नमस्ते सभी लोगों को। My name is Maniesh K Maurya और uh, मैं एक by passion I am astronumerologist, law of attraction coach, Swarna Vigyan expert and vaastu expert, and by education I am an engineer. तो मैंने एम एस किया है बिंघमटन यूनिवर्सिटी न्यूयॉर्क से, मैंने आई I am Calcutta से एग्जीक्यूटिव एम बी ए किया है। Now I am living in U S, मैं वहाँ पे एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम करता हूँ, बट मेरा पैशन है इस डायरेक्शन में और मैं अपनी रिसर्च करते रहता हूँ, अपनी फाइंडिंग्स, तो वो शेयर करने का मतलब मेरा थॉट प्रोसेस
बट एक इंजीनियर lawofattraction में कहाँ से आ गया, रिलेशनशिप कोच में कहाँ से आ गया?
है। <laughs> ये आज से I think दस साल पहले मेरा भी थॉट प्रोसेस ऐसा ही था कि मतलब ये चीज़ें काम नहीं करती, इसमें कोई दम नहीं है, कुछ भी नहीं है। स्पेशली ना जो हमारा वैदिक विजडम है
हम्म।
इतना अमेजिंग है, आप समझ लीजिए कि ये साइंस है, ठीक है। जब lawofattraction पे मैं काम कर रहा था तो मेरा, जैसे कहते हैं ना कि ये वेस्ट से आया हुआ है, बट मेरा थॉट प्रोसेस है कि ये वेस्ट से नहीं आया हुआ है, इतनी पावरफुल चीज़ जो है ये कहीं ना कहीं बनी तो यहीं पे। तो जब उसमें रिसर्च करना शुरू किया, उस एंगल से रिसर्च करना शुरू किया, तब बड़ी सारी चीज़ें निकलती चली गई कि एक्चुअल में क्या होता है lawofattraction, किस तरीके से वो काम करता है। पंचकोश करके एक कंसेप्ट है हमारे यहाँ, आपका मांडुक्य उपनिषद में पंचकोश के बारे में बताया गया कि जब आप पैदा होते हैं, ठीक है, तो आपके शरीर में पांच लेयर्स होती हैं।
हम्म।
अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय और आनंदमय। आनंद जो है वो चरम की अवस्था है, जो समाधि जिसको हम कहते हैं, जो तुरिया की अवस्था हम कहते हैं, तो वो आनंद चरम की अवस्था है।
हम्म।
हर इंसान जो है ना इस पांच कोश में ही ट्रैवल करते रहता है। जैसे अगर आप, मैं आपसे भी बात कर रहा हूँ तो ये हम फिजिकल इंटरेक्शन हमारा हो रहा है, you know like, तो हम इसको कहते हैं कि ये हम अन्नमय कोश में कहीं ना कहीं बने हुए हैं, जिसको हम बीटा ब्रेन वेव फ्रिक्वेंसी, हमारा जो ब्रेन है उसमें डिफरेंट डिफरेंट फ्रिक्वेंसीज होती हैं।
राइट।
जो आपका प्राणमय है वो भी कहीं ना कहीं बीटा में ही काम करता है। मनोमय कोश जो है वो अल्फा में चला जाता है। और उसके बाद अगर आप जो है डेल्टा फ्रिक्वेंसी जो होती है वो आप उसको कहते हैं आ, विज्ञानमय कोश। और उसके बाद की जो फ्रिक्वेंसी है वो आनंदमय, जो कि मतलब एकदम ऐसा समझ लीजिए कि जैसे ना समय रुक गया, आप एकदम उस डीप स्टेट में चले गए, समाधि में चले गए, जहाँ पे कि चीज़ें एकदम स्टिल हो गई आपके लिए।
हम्म। ठीक है, तो डेफिनेटली इन पांचों चीज़ों को हम इनकी पांचों चीज़ों की फ्रीक्वेंसी डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले Swarna Vigyan के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि Swarna Vigyan इतना हेल्पफुल है कि आपकी हर एक प्रॉब्लम का मुझे लगता है सॉल्यूशन दे सकता है। तो Swarna Vigyan के बारे में थोड़ा सा बताओ, इसका क्रिएशन बताओ, कहाँ से आया, कैसे अप्लाई कर सकते हैं ह्यूमन अपनी बॉडी के ऊपर।
जी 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 जी। देखिए कैसा है ना, स्वर विज्ञान जो है ये भगवान शिव ने माँ पार्वती को ये पूरा ज्ञान दिया था। शिव स्वरोदय शास्त्र करके एक शास्त्र है जहाँ पे ये पूरा का पूरा जो ज्ञान है उसको लिखा गया था। माँ पार्वती ने भगवान शिव से पूछा कि हे महादेव, आप इस पूरे यूनिवर्स को कंट्रोल कैसे करते हैं? तो भगवान ने कहा कि हे देवी, मैं कुछ भी कंट्रोल नहीं करता, मैं तो सिर्फ लोगों की जो सांस है उसको कंट्रोल करता हूँ। ठीक है। तो ये सिर्फ एक जो सांस भगवान ने कही, उस सांस पे पूरा का पूरा विज्ञान बन गया, जिसे आप कहते हैं ना स्वर विज्ञान, ठीक है, या फिर स्वर योग, ठीक है। तो फिर देवी ने कहा कि अगर ऐसा है महादेव तो मुझे कुछ ऐसा ज्ञान दीजिए कि जो इंसान है वो ये जो नौ ग्रह का चक्कर है और जितनी ये चीज़ें हैं ना उनसे बाहर निकल जाए। कुछ ऐसा ज्ञान दीजिए कि अगर इंसान इसको प्रयोग करना शुरू करे तो उसके जीवन में वो चमत्कार घटित होना शुरू हो जाए, उसको ये जो समय का चक्कर है या जितनी भी चीज़ें उससे वो बाहर निकल जाए। ठीक है। तो तब भगवान ने जो है पूरा का पूरा नॉलेज जो है देवी पार्वती को दिया और वो पूरा का पूरा रिकॉर्ड हो गया आपके शिव स्वरोदय शास्त्र में। ठीक है। अब देखिए इसमें दो चीज़ें हैं, स्वर विज्ञान और स्वर योग। ठीक है।
हम्म।
स्वर विज्ञान मतलब साइंस ऑफ ब्रीदिंग। तो कैसे हम जो हमारा ब्रीदिंग है, ठीक है, और देखिए ब्रीदिंग किससे रिलेटेड है, मैंने अभी पंचकोश की बात की, पंचकोश में जो आपका प्राणमय कोश है, ठीक है, एनर्जी बॉडी, उससे जितनी भी हमारे शरीर में प्राण है, प्राण ऊर्जा है, हम कहते हैं प्राण ऊर्जा है, ठीक है।
बिल्कुल। हम्म।
तो जब आप इनहेल करते हैं तो ये जो यूनिवर्स की प्राण ऊर्जा है उसको आप अंदर लेते हैं, ठीक है, और जितना अच्छा आपका इनहेलेशन होगा उतनी सारी प्राण ऊर्जा आप एब्जॉर्ब कर रहे हैं।
हम्म।
कौन कंट्रोल कर रहा है आपके इनहेलेशन को? महादेव कंट्रोल कर रहे हैं। तो महादेव कहाँ बैठे हैं? यहाँ बैठे हुए हैं। तो जितना अच्छा आपका कॉन्शियसनेस, जितना कॉन्शियसनेस फैलता चला जाएगा, जितने महादेव जागृत होंगे, उतनी सारी प्राण ऊर्जा जो है आप अपने शरीर के अंदर लेते चले जाएंगे। होता क्या है उससे, जो एनर्जी है, जो कुंडली बोलते हैं ना, कुंडली एनर्जी हमारी, ये हमारे मूलाधार से उठती है।
हम्म हम्म हम्म।
देखिए हमारे शरीर में क्या है, पंच प्राण। मैं थोड़ा और एक्सप्लेन करता हूँ।
प्लीज। हाँ।
तो पंच प्राण में क्या होता है, ये प्राणवायु, यहाँ पे आपकी समान वायु, अपान वायु और उड़ान वायु जो है यहाँ पे होती है, और व्यान वायु पूरे शरीर में फैले होती है। ठीक है, जब आप इनहेल करते हैं, आपने प्राणवायु अंदर ली, ठीक, वो जाके समान वायु से मिलके वो क्या करती है, अपान वायु बनाती है, और वो क्या करती है, फिर वहाँ से उस एनर्जी को उठाती है। ठीक, जो हमारी नाभि है वहाँ से बहत्तर हज़ार नाड़ियाँ हमारे पूरे शरीर में एनर्जी चैनल्स हैं वो, ठीक है ना। जब यहाँ से समान वायु, जब नीचे से एनर्जी, कुंडलिनी वाली एनर्जी उठाती है, तो वो पूरे शरीर में फैलता है, वहीं से आपको ऊर्जा मिलती है। और फिर वही ऊर्जा उठ के यहाँ पे आती है उड़ान वायु के पास, और ये उसको लेके जाता है यहाँ पे। ठीक, अब क्या होता है, जितना ये एक दूसरे के, जो ये एनर्जी है और जो ये कॉन्शियसनेस, जो शिव जिसको मैं कह रहा हूँ, जितना ये एक दूसरे के नज़दीक आएंगे, ये यूनियन हुआ, ठीक है, स्वर योग।
हम्म।
तो जो योग है, स्वर मतलब क्या, सांस, और योग मतलब यूनियन। तो ये जो यूनियन है ना, जितना यूनियन ये अच्छा होगा, जितना अच्छा ये इंटरेक्शन होगा, इसको हम कहते हैं लीला। कि भगवान शिव और पार्वती की का इंटरेक्शन जो है वो लीला हो रहा है।
लीला।
ठीक है, जो ये पूरी सृष्टि बनी है ना, ये सृष्टि भी वैसे ही बनी है।
हम्म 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 हम्म।
भगवान शिव थे, उनके मन में इच्छा आई कि हम, मैं एक हूँ, मुझे दो बनना है। भगवान शिव और माँ पार्वती अलग अलग हो गए, ठीक, फिर इनका आपस में इंटरेक्शन शुरू हुआ। जो ये इंटरेक्शन है, इस लीला से ही पूरे सृष्टि का क्रिएशन हुआ। Different different form of interaction हुआ, इसलिए डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म ऑफ लोग बने, लोग बने, कुत्ते बने, पहाड़ बना, ठीक है।
हम्म।
ऐसे ही अब हमारे यहाँ पे शिव बैठे हैं, यहाँ पे पार्वती बैठी हैं, एनर्जी वो जब उठ के ऊपर जाती है, जितना अच्छा वो इंटरेक्शन है, मतलब जितने वो एक दूसरे के क्लोज आते हैं, उतना अच्छा आपका लाइफ होगा, उतनी ज़्यादा आपके लाइफ में महादेव अगर जागृत हो गए तो जीवन में तो सफलता आनी ही है, है ना।
हम्म।
तो उतनी ज़्यादा आपकी जो है एनर्जी पॉजिटिव है, उतना आप हायर फ्रिक्वेंसी पे वाइब्रेट कर रहे हैं और लाइफ में बहुत सारी सफलताएं आनी शुरू हो जाएंगी, ठीक। लेकिन अगर आप इनहेल अच्छे से नहीं करते हैं, मैंने जो एक्सप्लेन किया प्रोसेस अभी पंच पंचवायु का, मान लीजिए आपने प्राणवायु ली, सिर्फ आप यहीं तक लेके चले गए, क्या हुआ, वो सामान से मिला नहीं, वो उसने अपान भी क्रिएट नहीं किया, तो आपको फिर फिजिकल इश्यूज जैसे कॉन्स्टिपेशन, लूज मोशन, इस तरीके, because आपकी जो अपान वायु है वही क्या करती है, एक्सक्रिएटरी का काम करती है, जो भी वेस्ट आपकी बॉडी में उसको निकालने का काम करती है।
हम्म।
अब आपकी प्राण वायु आपने क्या, आजकल हम क्या करते हैं, शैलो ब्रीदिंग करते हैं, ठीक है, यहीं तक गई।
बस आपकी नाभि कहीं निकली नहीं, कुछ नहीं हुआ। अब क्या हुआ, समान वायु से वो मिला नहीं, ठीक है, प्राणवायु यहीं तक आई। अब जो ऊर्जा ऊपर उठ के जानी चाहिए वो जाती नहीं है, ठीक है। अब वो ऊर्जा डाउनवर्ड फ्लो करने लगी।
हम्म।
तो जब डाउनवर्ड फ्लो करने लगी तो क्या हो गया, अब वो जो बनना चाहिए, जो उनको मिलना चाहिए, वो मिला, मिला, मिलाप नहीं हो रहा है। तो क्या होगा, धीरे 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 फिर वो स्ट्रेस और बाकी की चीज़ें आपकी लाइफ में आनी शुरू हो जाएंगी।
ओके, मुझे दो चीज़ें ब- पूछना चाहूँगा बिकॉज जो अभी आपने हाँ, ब्रीथिंग का बताया, ब्रीथिंग का पैटर्न क्या होना चाहिए?
हाँ हाँ, बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
एक तो एक तो इस पे मेरे को आप बताओ बिकॉज कहीं ना कहीं ये चीज़ उसी से ही जुड़ी हुई है।
ठीक ठीक, हाँ बिल्कुल बिल्कुल,
दूसरा, बा- जब भी हम आ, दो नाड़ियों की बात करते हैं, स्वर नाड़ी की, इ- इनमें से आई थिंक लेफ्ट वाली चंद्रमा होती है एंड दिस इज सूर्य, इसको एक बार प्लीज आप ऐड करो।
हाँ हाँ। हाँ, यस यस, बहुत बढ़िया, यस यस। देखिए कैसा है कि हमारे शरीर में तीन प्राइमरी, ऐसे तो बहत्तर हज़ार नाड़ियाँ हैं और शिव पुराण में साढ़े तीन लाख नाड़ियों की बात की गई है।
हम्म।
तो आप सोच के देखिए, जिसने इन चीज़ों को एक्सपीरियंस किया होगा कि हमारे शरीर में साढ़े साढ़े तीन लाख नाड़ियाँ हैं, वो कितने स्किल्ड रहे होंगे। हम लोग अपने वैदिक विजडम को बड़ा उस तरीके से देखते हैं, अरे सब फालतू है, सब फालतू है ना, इस तरीके, वो बड़ा गलत थॉट प्रोसेस है।
हाँ। <laughs>
मतलब ये टूल्स हैं जिसको यूज़ करके हम अपनी लाइफ में नेक्स्ट लेवल पे जा सकते हैं, ठीक है। तो अब आपके क्वेश्चन पे मैं आता हूँ। तो जो तीन प्राइमरी नाड़ियाँ हैं, Ida, पिंगला और सुषुम्ना, ठीक है। ये आपकी जो राइट नॉस्ट्रिल है इसको हम कहते हैं पिंगला, इसको आप सूर्य भी कह सकते हैं, ठीक है। ये मतलब सूर्य से कंट्रोल्ड है, वहाँ की एनर्जी अब्जॉर्ब करता है।
हम्म।
जो Ida है इसको हम लेफ्ट नॉस्ट्रिल कहते हैं और पिंगला। और जब दोनों से सांस चलनी शुरू होती है तो वो सेंटर जो है उसको हम सुषुम्ना कहते हैं। अब देखिए हमारे शरीर में सेवन चक्रास हैं, ठीक है।
ओके।
क्या होता है, ये आप मान लीजिए आपके सेंटर नाड़ी है, ठीक है, सुषुम्ना है, यहाँ से आपके मूलाधार से Ida और पिंगला निकले, ये यहाँ पे आके मर्ज हुए, तो तीनों एक जगह पे मर्ज हुए, ये सेकंड सेंटर बन गया स्वाधिष्ठान चक्रा।
हम्म।
फिर ऊपर उठे मणिपुर चक्रा, इस तरीके से ऑल द वे टू आज्ञा चक्रा आते हैं ये, ठीक है। जब आप इनहेल करते, मैंने बताया ऊर्जा ऊपर उठती है, अब ये जो ऊर्जा ऊपर उठ रही है ये क्या होता है, आपके Ida और पिंगला से फ्लो कर रहा है, ठीक है।
हम्म।
ये आपका यूनियन, मैंने बताया ना यूनियन, डिवाइन यूनियन और लूनर एनर्जी, तो ये यूनियन हो गया।
राइट।
मतलब आपको भौतिक जगत में अगर सफलता चाहिए तो इस यूनियन का होना बहुत ज़रूरी है। अगर ये यूनियन शिव और शक्ति नहीं मिले तो वो उत्कृष्ट क्रिएशन जिसको हम मैं कह रहा हूँ वो क्रिएशन नहीं होगा। जितने वो दूर होंगे वो क्रिएशन गड़बड़ वाला होगा, समझ रहे हैं आप, मतलब नेगेटिव क्रिएशन होगा।
हम्म।
और जब नेगेटिव क्रिएशन लाइफ में होगा तो क्या होगा, दिक्कत आएगी, परेशानी, ठीक।
सब नेगेटिव ही होगा।
तो अब ये जो यूनियन हो रहा है, ऐसे होते होते आपको भौतिक जगत में सफलता मिली, ये आपका यूनियन हो गया। डिवाइन यूनियन क्या होता है, ये जो एनर्जी ऊपर उठनी शुरू हो गई, ऐसे उठते उठते एक दिन ऐसा आएगा कि अब ये ऊर्जा Ida और पिंगला डुअलिटी से ना फ्लो करके आपके सुषुम्ना से फ्लो कर जाएगी।
ओके, ये ब्रीथिंग पैटर्न आप बता रहे हो ना?
अभी इसके बाद बताऊंगा मैं।
ओके।
हाँ, तो ये जब ऊर्जा सुषुम्ना से फ्लो कर गई, अब ये डिवाइन यूनियन हो गया, जिसको कहते हैं ना कुंडलिनी जागृत हो गई।
हम्म हम्म।
तो ये आपके सुषुम्ना से जहां ऊर्जा फ्लो की, अब पूरी की पूरी शक्ति शिव के पास चली गई, अब आप ब्लिस में चले गए, ठीक।
हम्म हम्म।
होगा कैसे ये, राइट? जो मैंने आपको पंच प्राण एक्सप्लेन किया, तो एक मंत्रा देता हूं मैं आपसे, सांस नाभि से चले, ठीक है।
हम्म।
ये सबके जीवन का मूल मंत्र होना चाहिए।
कैसे समझाओ?
हाँ, जब भी हम ब्रीद करते हैं, ठीक है, आज because of we have this life जहाँ पे हम बड़े ही बिजी हैं और बहुत स्ट्रेस है, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो हम बड़ा ही शैलो ब्रीदिंग करते हैं।
हाँ, हाँ, ये जरूरी है। हम्म।
मतलब शैलो ब्रीदिंग मतलब सांस लिया, यहाँ तक सांस गई और वहीं से बाहर निकल गई, ठीक है।
हम्म। हम्म।
जब भी आप सांस ले रहे हैं, आपका जो नाभि है वो ऊपर उठना चाहिए। देखिए आजकल फैशन भी है कि मतलब पेट थोड़ा अंदर रहना चाहिए, तो लोग थोड़ा पर्पसली भी जो उसको अंदर खींच के रखते हैं, ठीक है, विच इज़ नॉट गुड, ठीक है।
हाँ।
तो जब भी आप ब्रीद कर रहे हैं, जब भी आप इनहेल कर रहे हैं, आपकी नाभि बाहर निकलनी चाहिए। अगर आप छोटे बच्चे को देखेंगे, उनके पास बहुत एनर्जी होती है, ठीक है।
ओके।
क्यों एनर्जी होती है? बिकॉज उनकी जो सांस है ना वो नाभि से चलती है। नाभि से मतलब जब वो इनहेल करते हैं तो डीप एंड लॉन्ग इनहेलेशन, आपका पेट बाहर निकला,
ओके।
ठीक है। तो जब ये होता है तो जो मैंने प्रोसेस एक्सप्लेन किया पंचवायु की, वो पूरा का पूरा प्रोसेस कंप्लीट होता है। पूरे शरीर में जो प्राणवायु है वो अच्छे से फ्लो करती है। जो शक्ति नीचे बैठी है उनको एक माध्यम चाहिए, वो माध्यम मिलता वो ऊपर उठ के शिव के पास जाती है। जब शिव शक्ति मिलते हैं तो जीवन में चमत्कार होते हैं, ठीक है। तो एक सिर्फ सिंपल सा मंत्र है, अगर आपने अपने सांस पे ध्यान दे दिया, ठीक है, जैसे उसके लिए सिंपल सी प्रैक्टिस ये है कि रात को आप जब सोने जाते हैं अपने नाभि पे अपना हाथ रखिए, मतलब आपकी, आपका हाथ ऊपर जाए नीचे जाए, ये प्रैक्टिस आप डेवलप कर रहे हैं धीरे धीरे।
और इसका कोई टाइमिंग होता है, कितनी देर करनी है?
नहीं, कोई टाइमिंग नहीं, कोई चक्कर नहीं पालना है, सिर्फ आपने एक प्रैक्टिस डेवलप कर रहे हैं कि आपकी सांस जो है नाभि से चलनी शुरू हो जाए।
ओके।
सुबह कर लिया, सुबह सुबह जब सो के उठे बिस्तर छोड़ने से पहले दो मिनट तीन मिनट कर लिया।
हम्म।
दिन में जब भी आप अवेयर हैं, ठीक है, जब भी आपको ध्यान आ गया, आपने मन भर के सांस, हवा तो फ्री है, ठीक है, लेकिन इतना चमत्कारी है ये, ठीक है, ये अगर आपने कर लिया, आपकी सांस नाभि से, और ये धीरे धीरे क्या होता है, अच्छा देखिए ये नेचुरल है, over the period of time हमने उसको इन नेचुरल कर दिया, हमने ख़राब कर दिया।
तो ये बिल्कुल हाँ। <laughs> हम्म।
तो जब हम उस पर वापस चले जाते हैं तो सांस जब हमारी सही हो जाती है तो शरीर की ऊर्जा सही हो जाती है। जो हमारा प्राणमय कोश है ना, वो प्राणमय कोश सही हो जाता है। और जो ये ट्रैवल है अन्नमय से प्राणमय, प्राणमय से मनोमय, ये ट्रैवल तभी होगा जब आप प्राणमय से मनोमय में जाएंगे। आप डायरेक्टली मनोमय में कभी नहीं जा सकते। उसका क्या इंपैक्ट पड़ता है मनोमय में जाने का, वो मैं बाद में एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है।
हम्म, हम्म। ठीक है, ठीक है।
तो इस तरीके से जो अब देखिए ये एक चीज़ हो गई कि सांस इस तरीके से अगर आप लेंगे, आपकी ऊर्जा अपवर्ड डायरेक्शन में, जिसको हम ऊर्ध्वगामी कहते हैं, वो फ्लो करना शुरू शुरू करेगी, अधोगामी डाउनवर्ड नहीं रहेगी, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है। एक सिंपल सी प्रैक्टिस है, आप दिन में कभी भी अवेयर हो गए, जब भी आपको याद आ गया, ठीक है।
हम्म।
और ये अगर आपने महीने दो महीने कर लिया तो अब ये नेचुरल हो जाएगा, अपने आप आपकी सांस अब यहीं से चलनी शुरू हो जाएगी, ठीक है। अब हमेशा शिव और शक्ति मिले जा रहे हैं, जितनी बार इंटरेक्शन हो रहा है बढ़िया वाला इंटरेक्शन हो रहा है, जीवन में चमत्कार, मतलब ये सिर्फ सांस से जीवन में चमत्कार हो जाएगा, कोई रेमेडी कोई कुछ नहीं।
हम्म।
सिर्फ सांस से जीवन में चमत्कार हो जाएगा, समझ लीजिए आप।
ये मुझे म- थोड़ा मैजिकल टाइप लग रहा है।
हाँ, ये मैजिकल है, अरे महादेव मैजिकल है।
हाँ हाँ हाँ।
<laughs> है ना, ठीक है। अब देखिए ये एक चीज़ हो गई, ठीक है। साइंटिफिकली इसको समझते हैं, ये हमारा फ्रंटल लोब है।
हम्म।
जब हम एनर्जी यहाँ से उठ के यहाँ जाती है ना, तो हमारा फ्रंटल लोब एक्टिवेट होना शुरू होता है। जब फ्रंटल लोब एक्टिवेट होना शुरू होता है तो आपकी जो एनालिटिकल स्किल है, जो आपकी सोचने समझने की क्षमता है और डिसीजन लेने की कैपेबिलिटी, अब आप ना ऐसे रश में डिसीजन नहीं ले रहे, बड़ा आराम से, बड़े तरीके से, मतलब आपका जो विजन है ना, पर्सपेक्टिव बड़ा वाइड हो गया। तो जब आपका फ्रंटल लोब एक्टिवेट हो रहा है तो आपका पर्सपेक्टिव वाइड हो गया, तो जीवन में चमत्कार होना ही है। You will take lot of good decisions, ठीक है। आप स्ट्रेस में डिसीजन नहीं ले रहे तो आपकी लाइफ में चमत्कार हो गया। साइंटिफिकली दूसरी चीज़, स्वर योग क्यों इंपॉर्टेंट होता है?
हम्म।
देखिए जब हम, अच्छा आप अभी अपना इस तरीके से हाथ रखिए और नाक से ब्लो करिए, बताइए कौन सी, एक कोई नॉस्ट्रल चल रही है तो एक किसी हाथ पे हवा आपको ज़्यादा मिल रहा होगा, मिल रहा है, ठीक है।
हम्म। हाँ, इस बारे में। हम्म।
तो क्या होता है, स्टार्टिंग फ्रॉम द मॉर्निंग, जब हमारा सूर्योदय होता है उस समय हमारी लेफ्ट नॉस्ट्रल स्टार्ट होती है और एवरी आवर जो है वो अल्टरनेट चलती है, ठीक है। देखिए कितना साइंटिफिक है ये।
ये मेरे को नहीं पता था।
हाँ, तो इसमें क्या होता है कि जो हमारा, जैसे कि अगर मान लीजिए ये नॉस्ट्रिल चल रही है तो ये वाला जो पार्ट है वो एक्टिव है, ठीक है। अब ये वाला पार्ट जो है वो कूल डाउन हो रहा है, रिलैक्स कर रहा है, ठीक है। भाई Twenty four by seven body को काम करना है, राइट।
हम्म।
तो अब ये वाला पार्ट कूल डाउन कर रहा है, जब ये नॉस्ट्रिल चल रही है तो ये वाला ब्रेन एक्टिव होता है। राइट नॉस्ट्रिल जब चलती है तो लेफ्ट ब्रेन एक्टिव होता है। जितने भी क्रिएटिव काम आपको करने हैं वो आपका जब लेफ्ट ब्रेन एक्टिव है, अगर आप करेंगे तो आप उसमें एक्सेलेंट, जैसे आप म्यूजिक बना रहे हैं, ठीक है। अगर आपका लेफ्ट नॉस्ट्रिल एक्टिव है तो यू will go deep और आप बहुत कुछ अच्छा उसमें से ढूंढ के निकालेंगे। साइंटिफिकली क्या है कि जब ये एक्टिव है तो ये कूल डाउन हो रहा है, जब ये एक्टिव है, अब आपका लेफ्ट नॉस्ट्रिल एक्टिव है, राइट ब्रेन एक्टिव है, ये वाला हिस्सा कूल डाउन हो रहा है। देखिए कैसा है, शरीर जब ऑल्टरनेट करता है तो क्या आपके शरीर पे अब स्ट्रेस नहीं पड़ रहा है।
हम्म।
लगातार अगर आप दोनों नॉस्ट्रिल से सांस लेते रहेंगे तो क्या होगा, शरीर पे स्ट्रेस पड़ रहा है, ठीक है।
राइट।
तो साइंटिफिकली क्या होता है, एक बार ये आया, एक घंटा ये चला, फिर स्विच हो गया, तो अब इसको आराम मिल गया। मतलब जो आपका राइट ब्रेन है वो है फॉर फिजिकल वर्क, ठीक है, कोई भी जहाँ पे आपको एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो अगर एनर्जी की ज़रूरत है, हमने राइट ब्रेन एक्टिव किया, हमने काम किया, यूटिलाइज किया, वापस से लेफ्ट ब्रेन एक्टिव हो गया, शांत हो गया। तो ये जो बैलेंस है, ठीक है, Swarna Vigyan कहता है कि इस बैलेंस को आप मेंटेन करें। जब आप ये बैलेंस मेंटेन करते हैं, इक्विलिब्रियम, तब ये जो एनर्जी है वो अपवर्ड डायरेक्शन में फ्लो करती है। 90% केसेस में आज के डेट में क्या होता है, लोगों की नाइट राइट नॉस्ट्रिल जो है वो लगातार चलती रहती है, चलती रहती है, चलती रहती है, ठीक है।
बट ऐसा क्यों होता है?
आप स्ट्रेस में हैं, आपके दिमाग में है कि मुझे एनर्जी चाहिए, मुझे एनर्जी चाहिए, मुझे, आप है ना, आप हार्डवर्क किए जा रहे हैं, आप स्ट्रेस लगाए जा रहे हैं, ग्रीड आपके अंदर है कि मुझे और चाहिए, मुझे और चाहिए, ठीक है।
हम्म। हम्म।
आप अगर मतलब 90% लोगों की जो राइट नॉस्ट्रिल वो लगातार वही चलती रहती है, ठीक है। अब लगातार चलती रहती है क्या, बहुत ज़्यादा एनर्जी एनर्जी आपके अंदर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आ जाएगा, एंगर इश्यूज, ठीक है, आप बड़े ही शॉर्ट टेम्पर्ड हो जाओगे, छोटी छोटी चीज़ों पे आप तुरंत बिखर जाओगे, ठीक है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो आपकी राइट और लेफ्ट नॉस्ट्रिल है, ठीक है, और ये आपका लाइफ स्टाइल है जिसकी वजह से ऐसा हो गया, because you are not breathing properly, ठीक है।
हम्म।
तो अगर आप सिर्फ एक सिंपल सी प्रैक्टिस ये अपना लो कि आपकी सांस नाभि से चले, ठीक। दूसरी प्रैक्टिस ये है कि दिन में, दिन में कौन है, सूर्य प्रेजेंट है, तो दिन में हमारी जो चंद्र नॉस्ट्रिल है वो चले, सूर्य से ऊर्जा मिल रही है, चंद्र जो है रहेगा थोड़ा ठंडा रहेगा, तो आप ऑप्टिमम काम कर रहे हैं। रात में जब आप सोने जाते हैं, ठीक है, रात में आप चंद्रमा आ गए तो आपकी जो सूर्य वाली नॉस्ट्रिल है वो थोड़ी सी एनर्जी आपको चाहिए, जब आप रहता है वो, जब आप सोने जाते हैं अगर आप ये करते हैं तो वो जो एक वार्म तरीके की फीलिंग आती है ना, हल्का सा शरीर आपका गर्म रहेगा तो आपको बड़ी अच्छी नींद आती है, वो वाली चीज़ फिर आप इससे एक्टिवेट कर सकते हैं।
हम्म।
तो दिन में चंद्र नॉस्ट्रिल चले, आपकी लेफ्ट नॉस्ट्रिल चले, रात में आपकी राइट नॉस्ट्रिल चले, ठीक है। जब नाइट राइट नॉस्ट्रिल चलती है, आपको पता है, मतलब अगर आपने इसको फॉलो किया आपका पेट कभी नहीं निकलेगा, आपका फैट कभी नहीं बढ़ेगा, ठीक है।
हम्म।
Because when in the night when you are sleeping, ठीक है, जब आपकी राइट नॉस्ट्रिल चल रही है, नींद में आप अपना फैट बर्न कर रहे हैं, ठीक है, because that energy is moving and that वो जो वार्म है ना, वार्मथ जिसने क्रिएट किया आपकी बॉडी में, वो फैट बर्न प्रोसेस शुरू कर देता है। आपका स्टमक जो है मतलब बिल्कुल फ्लैट हो जाएगा।
अगर मैं आपसे क्रिस्प में पूछूं कि Swarna Vigyan मनुष्य की कौन सी समस्याओं का सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाता है, तो क्या जवाब दोगे आप?
अच्छा, तो देखिए, एक तो मैंने आपको बता दिया ये एनर्जी वाला कंसेप्ट, ठीक है, यूनियन डिवाइन यूनियन बता दिया। अब हम आते हैं लूनर कैलेंडर पे, ठीक है, जहाँ पे आपके इस क्वेश्चन का आंसर मैं देता हूँ।
ठीक है।
हमारे शरीर में 70% वाटर है, 75% वाटर है। हम लोग मून से, ये पूरा का पूरा पृथ्वी, देखिए हमारे वैदिक शेयर्स जो हैं, हम लोग, हमारे यहाँ अभी भी वैदिक कैलेंडर में क्या चलता है, लूनर कैलेंडर चलता है।
हम्म।
Chnadrama को ही हम लोग प्रायोरिटी देते हैं, सन को नहीं देते हैं, ठीक है।
हम्म।
इसके पीछे भी पूरा विज्ञान है, ठीक है। Chnadrama क्या है, Chnadrama आपके धरती को कंट्रोल कर रहा है, आपको हमको कंट्रोल कर रहा है। तो महादेव ने ये कहा कि अगर तुम Chnadrama की एनर्जी के साथ सिंक में आ जाते हो तो तुम यूनिवर्स की एनर्जी के साथ सिंक में आ जाते हो, ठीक है। तो जो आपका प्राणमय कोश है ना, जो एनर्जी बॉडी है, वो अगर सिंक में आ गई तो उसमें कोई बड़ा सटल लेवल पे ना, मतलब वाइब्रेशंस जो हैं, मतलब अगर मान लीजिए आप सिंक में नहीं है, अब सटल लेवल पे वो वाइब्रेशन डिस्टर्ब हो गई, एनर्जी डाउनवर्ड फ्लो करने लगी, ठीक है, प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
अगर आप सिंक में हैं तो एनर्जी कैसी हो जाएगी, आप अब सिंक में है तो आपका जो एनर्जी बॉडी है बिल्कुल बैलेंस है, एनर्जी अपवर्ड फ्लो करेगी, ठीक है। होता क्या है, जैसे हमारे यहाँ शुक्ल पक्ष है, कृष्ण पक्ष है, पंद्रह दिन जो है शुक्ल पक्ष रहता है, पंद्रह दिन कृष्ण पक्ष, फिर अमावस्या और पूर्णिमा इस तरीके से आता है।
हम्म।
जब शुक्ल पक्ष शुरू होता है, ठीक है, देखिए अब एवरी एक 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 दिन को जो है वो इड़ा और पिंगला से डिफाइन किया गया है हमारे शास्त्रों में, ठीक है। जिस दिन शुक्ल पक्ष शुरू होता है उस दिन चंद्रमा का दिन है, तो वहाँ से तीन दिन चंद्रमा का दिन होता है, फिर तीन दिन सूर्य का होता है, फिर तीन दिन चंद्रमा, इस तरीके से चलता रहेगा आपकी आ, क्या कहते हैं अमावस्या आ जाएगा शुक्ल पक्ष के बाद। उसके बाद जब पूर्णिमा, जब हम कृष्ण पक्ष में बढ़ते हैं, अब कृष्ण पक्ष में क्या है, सूर्य आ गए, चंद्रमा चले गए, तो शुरू के तीन दिन जो है आपकी पिंगला हो जाती है सूर्य, फिर तीन दिन चंद्रमा, इस तरीके से पंद्रह दिन उस तरीके से चलता है, ठीक है।
हम्म।
तो जैसे मेरा एक इंस्टाग्राम का पेज है जहाँ पे Maniesh kmaurya नाम से, वहाँ पे मैं एवरी मंथ के एंड में एक स्वर कैलेंडर शेयर करता हूँ, जहाँ पे मैं बताता हूँ कि कौन से डेट पे कौन सा इड़ा नाड़ी है या पिंगला नाड़ी, किसका दिन है वो, ठीक है।
ठीक है। ओके।
करना क्या है आपको इसमें, ठीक है, जब आप सुबह सो के उठते हैं, ठीक, अब देखिए हम क्या कर रहे हैं, अपनी एनर्जी को मून की एनर्जी के साथ सिंक करने की कोशिश कर रहे हैं।
मेरा सवाल एक्चुअल में यही था कि एनर्जी को सिंक कैसे करें?
हाँ सिंक, हाँ।
हाँ।
तो आप जब सुबह बिस्तर सो छोड़ते हैं, मान लीजिए आपका इड़ा का दिन है, ठीक, मतलब आपकी लेफ्ट नॉस्ट्रिल का दिन है, तो आपको करना क्या है, अब आप जैसे ही धरती पे पैर रखेंगे, एनर्जी कौन सी है, इड़ा वाली है।
हम्म।
अब मान लीजिए अगर आपने ये वाला पैर जमीन पर रखा और आपकी ये एनर्जी चल रही है, तो वो कॉन्ट्राडिक्शन हो गया, हुआ।
ओके। हम्म।
अब जो ये कॉन्ट्राडिक्शन है ना, ये एनर्जी लेवल पे आपकी बॉडी में वो पैटर्न क्रिएट करता है जहां पे आपकी एनर्जी डिस्टर्ब, आपको पता नहीं चलता है, ठीक है, बड़ा ही सटल चीज़ है ये, ठीक।
हाँ।
तो करना क्या है, जिस दिन मान लीजिए इड़ा का दिन है, तो ये वाला है, this is Pingala, लेफ्ट, हाँ हाँ हाँ, ठीक है, लेफ्ट जो है आपका।
हम्म। This is Ida, this is अच्छा, ब- रिवर्स हो गया ना, आप उस साइड बैठे हो, मैं इस साइड बैठे, हाँ। लेफ्ट हो गया आपका, हाँ, ईडा। हम्म।
अब इड़ा से क्या करना है, जब आप सो के उठते हैं, अगर मान लीजिए इड़ा का दिन है, इड़ा चल रहा है, बहुत अच्छी चीज़ है, सांस खींचेंगे, सांस खींचने को इनहेल को हम सगुन कहते हैं, एक्सहेल को निर्गुण कहते हैं।
हम्म।
सगुन अच्छा है, निर्गुण खराब है, ठीक है, उसको मैं और एक्सप्लेन करूंगा बाद में, ठीक है।
ओके, इंटरेस्टिंग। <laughs> हाँ।
इनहेल करेंगे, ये वाला जो पैर है, जो इड़ा वाला पैर है उस साइड का, वो जमीन पे रखेंगे, फिर दूसरा पैर रखेंगे, सांस छोड़ के हो गया।
हाँ।
जैसे ही आपने ये पैर रखा, इड़ा का दिन है, आपका इड़ा वाला साइड जमीन पे गया, सगुन में रखा, आप उस एनर्जी के साथ सिंक में हो गए, जो वो डिस्टर्बेंस आना था आपकी बॉडी में वो नहीं आया।
हम्म।
अब पूरा का पूरा दिन आपका अच्छा चला गया, ठीक है, बहुत अमेजिंग है ये, बहुत अमेजिंग, ठीक।
वाओ, अमेजिंग।
अब दिमाग में क्वेश्चन आपके ये आ सकता है कि सर मान लीजिए मैं सो के उठा, इड़ा का दिन है, मेरा पिंगला चल रहा है, मैं क्या करूं?
मैं
आ सकता है <laughs> है ना, <laughs> ठीक है, आ सकता है, ठीक है।
हाँ, मैंने पैर निकाल लिए थे बाहर। हाँ, हाँ।
तो जिस भी, जैसे मान लीजिए अगर मुझे इड़ा चलाना है, तो मैं क्या करूंगा, अगर मैं इस करवट ऐसे लेट जाऊंगा, जैसे आपको नहीं सर, जब सर्दी जुकाम होता है, आप जैसे मान लीजिए नाक आपकी स्टफ है, जब आप इस करवट लेटते हैं तो क्या होता है, ये वाली नाक खुल जाती है, फील करेंगे आप ऐसा।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
अगर इस करवट लेटते हैं तो ये वाली नाक खुल जाती है। तो सेम वही कंसेप्ट फॉलो करना है। अगर मान लीजिए मुझे इड़ा चलाना है, मानते हैं कि मान लीजिए कि इड़ा का दिन है लेकिन मेरी पिंगला चल रही है, ठीक है, मुझे इड़ा चलाना है, क्या करूँ मैं, इस साइड ईड़ा वाली साइड मेरा ऐसे पीठ मतलब ऐसा करके मैं सो गया, ठीक है, एक करवट लेके पाँच मिनट सात मिनट में वो चेंज हो जाएगा, ये वाली नॉस्ट्रिल आपकी चलने लगेगी।
हम्म।
जब चलने लगेगी तब आप सांस खींचिए, पैर रखिए। मतलब जब भी आप बिस्तर से उठ रहे हैं मॉर्निंग, सबसे पहली चीज़ सुबह सुबह आपने क्या किया, कैलेंडर देखा। अगर आपको नहीं याद है रात को कैलेंडर देखा, भाई सुबह कौन सा दिन है, अपने मन में आपने एक बना लिया कि भाई सुबह कल ईड़ा है या पिंगला है। जब सुबह आप सो के उठते हैं, ईड़ा का दिन है, ईड़ा चल रहा है, बहुत बढ़िया, नहीं चल रहा है तो राइट करवट लेट गए थोड़े देर, ईड़ा चलने लगेगा, ठीक, खींचा, पैर रखा, चले गए, पूरा दिन शुभ हो गया आपका। ये एक चीज़। देखिए ये जो चीज़ है ना, धीरे धीरे पता क्या होगा, आप इतने ज़्यादा सिंक हो जाएंगे मून एनर्जी के साथ कि आप अपनी नॉस्ट्रिल देख के बता देंगे कि आज दिन कौन सा है, किसका दिन है, आज ईड़ा का है कि पिंगला का है। इतना ज़्यादा सिंक अपने आप हो जाएंगे आप, ठीक है।
अमेजिंग।
और एनर्जी लेवल पे जो ये सटल वाइब्रेशंस है ना, जो इतना ज़्यादा डिस्टर्ब करती हैं आपको, जो आप मतलब हम लोग समझ नहीं पाते उस चीज़ को, ठीक है। ये एक तो ये मून एनर्जी के साथ आपने एक ये चीज़ कर ली, ठीक है, मतलब हम भौतिक जगत में कैसे इस चीज़ को यूटिलाइज करेंगे।
हम्म।
मैं आपको दूसरी चीज़ बताता हूँ, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या, जब हम घर से बाहर निकलते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या हो रहा है ना, आप एवरी मोमेंट जो है अपना, जो महा, माँ पार्वती ने भगवान शिव से कहा था ना कि महादेव कुछ ऐसा ज्ञान दीजिए कि सब चक्कर ही खत्म हो जाए, ठीक है। अब वही हो रहा है, आप सुबह उठे, आपने अपना दिन बढ़िया कर लिया, ठीक है, क्योंकि मून एनर्जी ही इस अर्थ को गवर्न कर रही है, आपको हमको सेवेंटी परसेंट वाटर है ना, गवर्न कर रही है, ठीक है।
हम्म। राइट।
जितने एक्सीडेंट्स अमावस्या को होते हैं या पूर्णिमा को होते हैं, उस कहीं और नहीं होते, इसी वजह से, ठीक है। तो अब क्या किया आपने, वो कर लिया। अब मान लीजिए घर से बाहर निकल रहे हैं आप, ठीक है, Ida Pingla सुषुम्ना। जब आपकी दोनों नॉस्ट्रिल चलती है वो सुषुम्ना है, ठीक है। अगर आप बेड पे भी लेटे हुए अगर सुषुम्ना चल रही है तो कोई भी ऐसा कार्य जो भौतिक जगत का हो नहीं करना है। Sushumna is good for meditation only. अगर आपकी सुषुम्ना चल रही है, अगर आप मेडिटेशन में बैठते हैं, बहुत तेज़ी से आप डीप मेडिटेशन में चले जाते हैं, ठीक।
Okay, perfect.
तो अब मान लीजिए कि आप घर से बाहर निकलना, आप ऑफिस जा रहे हैं फॉर एग्जाम्पल, ठीक। अब आपको आपने अपनी हमेशा नॉस्ट्रिल चेक करना है, ऐसा किया, ब्लो किया, नॉस्ट्रिल चेक की, जो नॉस्ट्रिल चल रही है सांस खींचा, घर से बाहर वही वाला पैर। अब देखिए क्या हुआ यहाँ पे, एनर्जी लेवल पे क्या हुआ। एक जो डोर है वो एक ऊर्जा मंडल या एनर्जी इन्वायरमेंट को रेप्लिकेट करता है, ठीक है।
हम्म।
मतलब इस घर की, इस रूम की एनर्जी अलग है, जब मैं रूम से बाहर, इस घर से बाहर निकलूंगा उसकी एनर्जी अलग है, ठीक है। मेरा जो प्रवेश है एक ऊर्जा मंडल से दूसरे ऊर्जा मंडल में अच्छा होना चाहिए। अगर नहीं अच्छा हुआ तो क्या होगा, वापस से वो जो सटल वाइब्रेशन है मेरी वो डिस्टर्ब होगी। जब मैं डिस्टर्ब होऊंगा तो फिर मैं चीज़ें सही नहीं कर पाऊंगा। तो जब आप इस रूम से, जैसे आप अपने घर से बाहर निकल रहे हैं, अब वो एक एनर्जी, एक एनर्जी इन्वायरमेंट है, उससे आप दूसरी एनर्जी इन्वायरमेंट में जा रहे हैं, तो आपका प्रवेश शुभ कैसे होगा, जो नॉस्ट्रिल चल रही है।
सांस खींचा, वही पैर बाहर निकाला, फिर दूसरा पैर बाहर निकाला, सांस छोड़ दिया। अब आपका प्रवेश उस एनर्जी मंडल में कैसा हो गया? अच्छा हो गया।
अच्छा हो गया।
अब जब अच्छा हो गया, आपके साथ खराब नहीं होगा।
मैं इसमें एक चीज़ पूछना चाह रहा था, जैसे अभी आपने बता दिया ऑलरेडी बट फिर भी एक बार दोबारा से कंफर्म कर लेता हूँ। हमको ब्रीथ इन करना है और जब हम दूसरी एनर्जी में जा रहे हैं तब हमें ब्रीथ आउट करना है।
हम्म, मतलब पैर निकल के दूसरा पैर रख लिया तब सांस छोड़नी है।
हाँ, तब सांस छोड़ना है ना, ओके हाँ।
हाँ, दूसरा पैर आपने बाहर रख लिया तब सांस छोड़नी है, ठीक है।
ठीक है। ब्रीथिंग पैटर्न का और फ्रीक्वेंसीज का क्या रिलेशनशिप है?
देखिए ब्रीदिंग जो पैटर्न है आपकी, देखिए जो आपकी ब्रीद है, मैंने बताया ना महादेव आपके सांसों को कंट्रोल करते हैं, ठीक है। तो अगर आपके अंदर महादेव जागृत हैं तो आपकी जैसे देखिए जैसे ही आप अवेयर होते हैं और आप ऐसा करते हैं, आपको एक रिलैक्स फीलिंग आनी शुरू हो जाती है, क्योंकि महादेव जो है ना ये जागृत होना शुरू हो गए, ठीक है।
हाँ। हम्म।
तो यही तो आपकी एनर्जी कंट्रोल कर रही है ना, जो आपका ब्रीदिंग पैटर्न है। जैसे अगर आप समझ लीजिए कि रोड पे जा रहे हैं, ठीक है, आप रास्ता क्रॉस कर रहे हैं, सामने से गाड़ी आ गई, क्या होता है, सांस पहले रुक जाती है।
हम्म।
नोटिस किया आपने? तो आपके एनर्जी का और आपके सांसों का बड़ा गहरा रिलेशन है, ठीक है। और यही जो जितने भी प्राणायाम टेक्निक है, मेडिटेशन टेक्निक है, वहाँ पे यही कहा भगवान गौतम बुद्ध ने क्या कहा, सिर्फ सांसों को देखो, ठीक है। आप अपने सांस को कंट्रोल करके आप अपने जीवन को बदल सकते हैं, आप अपनी एनर्जी को बदल सकते हैं। और यही पूरा का पूरा स्वर विज्ञान है। स्वर विज्ञान कहता है कि it is the science of breathing, जिससे आप प्राण ऊर्जा को कंट्रोल कर सकते हैं। और प्राण ऊर्जा को कंट्रोल किया तो चमत्कार, मैंने बताया आपको किस तरीके से चमत्कार हो रहे हैं।
हम्म। ओके। अभी आप मेरे को ये भी बता रहे थे कि Swarna Vigyan की एक manifestation होती है जिसमें हाँ, मंदिर भी आते हैं, स्वास्तिक भी आता है, इसके बारे में प्लीज़ थोड़ा सा बताओ।
हाँ। हाँ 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 हाँ, ठीक ठीक ठीक। मंदिर का पहले समझते हैं, ठीक है।
ठीक है।
तो आप लोगों ने पिरामिड देखा है, इजिप्ट में जो पिरामिड होता है वो गोल्डन रेशियो पे बना होता है, ठीक है।
हम्म।
1.168 ऐसा कुछ उसका एक रेशियो होता है, उसमें जो उसका हाइट है और बेस को हाफ बेस को लेके वो निकाला जाता है, ठीक है। तो जब उस गोल्डन रेशियो पे वो पिरामिड बनता है तो पिरामिड क्या करता है, वो एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। ये हमारी एक चीज़ हो गई। तो जो हमारे मंदिर में जो गुंबद बनते हैं, आप देख रहे हो जो ऊपर के वो होते हैं, वो पिरामिड है एक तरह से, उसको डिफरेंट डिफरेंट शेप या फॉर्म दे दिया गया, बट है तो वो पिरामिड, ठीक।
हम्म।
vaastu में क्या हम कहते हैं, vaastu में हम ये कहते हैं कि जो वेस्ट डायरेक्शन है वो manifestation की डायरेक्शन है, ठीक है। तो अगर आप वेस्ट डायरेक्शन की तरफ फेस करके अगर अपनी बात कहेंगे तो आपकी बात यूनिवर्स सुनेगा और आपको वो चीज़ें मैनिफेस्ट करने के लिए मतलब प्रेरित करेगा या हो जाएंगी प्रेरित। जितने भी दुनिया में अच्छे मंदिर, जो पुराने भी मंदिर हैं ना, जो सारे vaastu से जो बने हुए हैं, जैसे आप, आप जो है तिरुपति बालाजी के मंदिर की बात कर लीजिए, ठीक है। वहाँ पे नॉर्थ ईस्ट में बड़ा सा लेक है, वहाँ पे साउथ ईस्ट में वहाँ पे जो है एक आपका किचन है उनका आता है, जिसकी अग्नि कभी नहीं बुझती, मतलब ट्वेंटी फोर बाई सेवन जो है वहाँ पे पकवान बनता रहता है।
हम्म।
भगवान जो बैठे हैं वो बैठे हैं वेस्ट में, ठीक। और आपने उसके ऊपर मंदिर बना दिया, गुंबद, उनका जो गर्भ गर्भगृह है वो एग्जैक्टली वेस्ट में, उसके ऊपर आपका गुंबद हो गया, ठीक। और आप भगवान के सामने कहाँ जा रहे हैं?
आप जा रहे हैं मतलब भगवान वेस्ट में बैठे, भगवान ईस्ट को देख रहे हैं, आप भगवान के सामने खड़े हैं, आप वेस्ट की तरफ देख रहे हैं, ठीक। जो ये गुंबद बना है ये क्या करता है, एनर्जी एब्जॉर्ब करता है और वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करता है। अब उस जगह की एनर्जी हाई हो गई, ठीक है।
हम्म।
You need, अगर आप सिर्फ मैटर है, मतलब अगर आप ऐसे बैठे हैं, बीटा लेवल में है, उस तरीके से आप कुछ भी मैनिफेस्ट नहीं कर सकते। एनर्जी से एनर्जी को बदला जा सकता है, मैटर से एनर्जी को नहीं बदला जा सकता। जैसे मैं अभी इस फॉर्म में बैठा हूँ, I am matter, ठीक है। When I change my frequency तब मैं एनर्जी फॉर्म में चला जाता हूँ। तो जब मैं वहाँ पहुँचा मंदिर में, वहाँ की एनर्जी और फ्रिक्वेंसी इतनी हाई है कि मेरी एनर्जी और फ्रिक्वेंसी हाई हो गई है। अब मैं एनर्जी के फॉर्म में आने लगा, अब मैं एनर्जी को कन्वर्ट कर सकता हूँ, ठीक। ये समझ में आ गया, ठीक है।
हम्म।
तो ये मतलब जिस, जिस किसी को भी ये मैनिफेस्टेशन टेक्निक करनी है, अगर आप मंदिर जाते हैं तो घर के आसपास एक ऐसा मंदिर ढूंढिए जो वेस्ट डायरेक्शन में हो।
ये मंदिर में हो सकता है, घर में नहीं हो सकता है।
नहीं, घर पे भी हो सकता है, घर के मंदिर में या घर पे भी हो सकता है, ठीक है।
घर के मंदिर में हो सकता है ना? हम्म। ओके।
जब हम लोग lawofattraction में वो मैनिफेस्टेशन की बात करेंगे तो इसी चीज़ को मैं और ऐड ऑन करूंगा, ठीक।
ठीक है, ठीक है।
अब जब आप मंदिर में प्रवेश कर, प्रवेश करते हैं, सबसे पहली चीज़ आपको क्या करनी है, सांस को चेक करना है। अब आपका प्रवेश जो बाहर की ऊर्जा मंडल से मंदिर की जो एनर्जी है वो अच्छा होना चाहिए। तो सेम चीज़, इनहेल किया, मान लीजिए राइट नॉस्ट्रिल चल रही है तो राइट पैर मंदिर में रख लिया। अब आपके सटल लेवल पे वाइब्रेशन में कोई चेंज नहीं हुआ, आपका जो ट्रांजिशन है from one energy to another energy वो बिल्कुल सही हो गया। भगवान के सामने आप जाइए, वेस्ट में जहाँ भगवान बैठे हैं उनके सामने खड़े होइए। अब आपकी फ्रिक्वेंसी बढ़नी शुरू हो गई, ठीक है। अब आपको उनके सामने जब आप हाथ जोड़ते हैं तो ये ऐसा नहीं करना है, ये ऐसा होना चाहिए, मतलब पूरी तरीके से आपकी उंगलियां जो हैं इस त-, हाँ, ये फाइव एलिमेंट है, ठीक है।
अंग, अ, ओके, थंब आपके बिल्कुल ब-, क्लोज होने चाहिए। हम्म।
तो हमें फाइव एलिमेंट का सहारा लेना है। अब मैंने क्या किया, इनहेल किया और जो भी मेरी विश है, जो भी मेरी विश है उसको भी मैंने साथ में इनहेल किया, ठीक। और आंख बंद करके भगवान के सामने अपनी, अब क्या कर रहा हूँ मैं, ऐसा इमेजिन कर रहा हूँ कि जो मेरे शरीर में बहत्तर हज़ार नाड़ियाँ हैं उनसे वो एनर्जी जो है मेरे शरीर से निकल के इस मंदिर की एनर्जी के साथ मिल रही है और यूनिवर्स में वो विलीन हो रही है, ठीक है।
हम्म।
मतलब you are kind of like transferring your energy, your wish to the universe, ताकि वो यूनिवर्स आपको उसको वापस दे सके, ठीक है।
ओके।
तो अब वहाँ पे जब आप पहुँचे, आपकी फ्रिक्वेंसी ऑलरेडी बहुत हाई है, आपने इनहेल किया बहत्तर हज़ार नाड़ियों से, आपने ऐसा इनहेल किया और आपने अपनी विश भी इनहेल की साथ में, और आपका ये फाइव एलिमेंट भी उसमें आ गया। और जब आपने फिर थोड़ी देर तक होल्ड करके रखेंगे, आंख बंद किया, थोड़ी देर तक होल्ड करके रखेंगे और ये इमेजिन करेंगे कि अब आप ट्रांसमिट कर रहे हैं फ्रॉम नाभि, this is getting transmitted, आपकी सारी बहत्तर हज़ार नाड़ियों में वो विश जो है वो ट्रांसमिट हो रहा है और धीरे धीरे यूनिवर्स में ट्रांसमिट हो रहा है। ये करके आप सांस छोड़ दीजिए।
ये जो एक सिंपल सी टेक्निक है, जब आप मंदिर में प्रे करने जाते हैं, ठीक है, ये आपकी एनर्जी बहुत इन्हेंस करता है और जो भी बात आप कहते हैं वो बात बहुत तेज़ी से यूनिवर्स में फैलती है, because it's all about energy, right. तो आपने एनर्जी को यूटिलाइज किया, आपने vaastu को, वेस्ट डायरेक्शन क्या है, वेस्ट manifestation का डायरेक्शन है, आपने हायर एनर्जी में उस जाके वो बात कह दी। आ, तिरुपति बालाजी के मंदिर में सारी मान्यताएं पूरी हो जाती हैं। क्यों पूरी हो जाती हैं? बहुत सिंपल सा रीज़न है, वो वेस्ट में बैठे हैं, वहाँ की एनर्जी बहुत हाई है, भगवान तो है ही है, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन बना वो मंदिर vaastu पे।
हम्म हम्म।
और मैं जब अभी डैलस में रहता हूँ, वहाँ पे मैं तीन अलग अलग मंदिरों में गया, बड़े सारे हिंदू मंदिर हैं वहाँ पे। दो मंदिर जो बहुत फेमस है, ठीक है, उन दोनों में भगवान जो है वो वेस्ट में बैठे हैं, ठीक है, और जो एक मंदिर थोड़ा सा कम फेमस है वहाँ पे थोड़ा अलग है। तो क्या होता है, जब आप vaastu के प्रिंसिपल्स जब आप जाते हैं और वेस्ट में जब आप इस तरीके से वो रिचुअल करते हैं, अगर आप नहीं भी करते हैं, मान लीजिए आपने ये इनहेल नहीं किया, मतलब ये उसको और पावरफुल कर रहा है, अब आप जाके सिर्फ अपना आंख बंद किया, आपने आपकी एनर्जी अपने आप हाई हो गई, आपने भगवान से अपनी बात कह दी, तो अब वो चीज़ पूरी होनी, क्योंकि वेस्ट क्या है, manifestation का डायरेक्शन है, इच्छा पूर्ति की डायरेक्शन है, वो आपकी इच्छा पूर्ति होनी शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो ये एक साइंटिफिक तरीका है जो जिसमें आप प्रेयर कर सकते हैं।
परफेक्ट।
अगर आप प्रेयर करना चाहते हैं मंदिर में, ढूंढिए ऐसा मंदिर जहाँ पे भगवान वेस्ट में बैठे हैं, ईस्ट को फेस करके, और आप उनको, तो अगर आप ये करेंगे और सगुन में अगर आप प्रवेश करते हैं, जो आपकी, आ, पैर जो, जो आप नॉस्ट्रिल चल रही है उसमें आप प्रवेश करते हैं, तो आपका जो दर्शन है, आपका जो वो मंदिर का जो विजिट है, वो बहुत सार्थक हो जाएगा।
हम्म। ओके, नेक्स्ट हमारा आता है तिलक एंड स्वास्तिक, इसको भी प्लीज एक बार एक्सप्लेन कर दीजिए।
हाँ ठीक है, ठीक है। देखिए तिलक जो है ये मतलब आप मंदिर में जाते हैं अपने बच्चों के लिए बहुत अच्छा है ये, ठीक है।
हम्म।
मतलब जितने भी पेरेंट्स हैं उन सब लोगों को बच्चों के लिए ज़रूर करना चाहिए। बहुत सिंपल सी टेक्निक है, आप मंदिर में गए बच्चे को लेके अपने, ठीक है, हम वहाँ बच्चे को तिलक लगाते हैं, ठीक है ना। आप जो है अपनी जो ये उंगली है, ठीक है, ये अर्थ एलिमेंट है, ये अर्थ एलिमेंट क्या करता है, स्टेबिलिटी लेके आता है। तो जब भी आप तिलक बच्चे को लगा रहे हैं, आपने तिलक लिया, ठीक है, इसी उंगली से आपको लगाना, कभी भी आप इससे बाकी किसी उंगली से मत लगाइए। जैसे हम कभी इससे लगाते हैं, कभी ऐसे लगा देते हैं, वो चीज़ें नहीं करनी, इसी से करना।
हम्म हम्म
आपने लिया, सांस खींचा और यहाँ पे आपने बोला, अपने मन में आपने बोला बी विक्टीरियस या यशस्वी भव, ठीक है, करके आपने तिलक लगा दिया। यहाँ पे शिव बैठे हैं बच्चे के, ठीक है, आप आज्ञा चक्र के बच्चे को स्टिमुलेट कर रहे हैं, वो क्या करेगा, जो शिव बैठे हैं वो शिव एनर्जी को फिर स्टिमुलेट करेंगे। तो वो बच्चे का जो पैटर्न है ना एनर्जी का, वो धीरे धीरे वैसा हो जाएगा कि उसके जीवन में बड़ी सारी सफलताएं अपने आप आने लगेंगी, ठीक है। बहुत मतलब बहुत पावरफुल टेक्निक है ये, ठीक है।
हम्म।
बस आपने बोला बी विक्टीरियस, या अगर आप हिंदी में बोलना चाहें तो यशस्वी भव, बस यही कहिए, कुछ मत कहिए और, ठीक है, उसको कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना है, बस इतना कहिए, आपने बच्चे को कर दिया, आप घर चले गए। आप चाहें अपने घर पे पूजा करते हैं, बच्चे को तिलक लगा रहे हैं, जब आप सांस खींचते हैं, देखिए होता क्या है, ये सगुण निर्गुण थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। और जब आप सांस खींचते हैं तो आपके मन में जो ना, जब आप अपनी सांस खींचेंगे आप देखेंगे आपका मन एकदम शांत हो गया, कुछ भी नहीं चल रहा।
हम्म। एक्चुअल में शांत हो जाता है। मैं जब भी मेरे को कुछ ऐसा मैं लाइक किसी चीज़ का प्रेशर फील कर रहा हूँ या कई बार ऐसी सिचुएशन हो जाती है कुछ समझ नहीं आ रहा, तो मैं थोड़ी देर के लिए ना लाइट हो जाता हूँ और वो इसी से हो सकता है कि आप ब्रीथिंग का पैटर्न क्या यूज़ कर रहे हो।
हाँ तो जाता है, हाँ हाँ हाँ, यस। तो जैसे ही आपने सांस खींचा, मन शांत हो गया, ठीक है। तो जब हम कोई चीज़ करते हैं ना, तो क्या करते हैं, मान लीजिए बच्चे को आप तिलक लगा रहे हैं, आपने सांस नहीं खींचा, तो अब आपके मन में पचास हज़ार ख्याल चल रहे हैं, वो एनर्जी आप बच्चे पे ट्रांसफ़र कर रहे हैं, ठीक है। वर्सेस आपने सांस खींचा, आपने जब उसको तिलक लगाया, आपने आपके मन में सिर्फ एक ही थॉट है, बी विक्टोरियस, यशस्वी भव। तो अब वो बच्चा यशस्वी हो जाएगा, मतलब उसके जीवन में इतने चमत्कार होंगे। शिव जो है, शिव ये श्योर करेंगे कि वो एनर्जी उनके जीवन में वो विक्ट्री लेके आए, ठीक है।
हम्म।
बहुत अमेजिंग टेक्निक है ये।
ओके, अभी मैं आ जाता हूँ क्योंकि काफ़ी कुछ चीज़ें बीच में थोड़ी टेक्निकल हो गई थी तो ऑडियंस को भी समझ आना चाहिए। कोई केस स्टडी शेयर कर सकते हो जिसने हाँ, स्वर manifestation की टेक्निक्स यूज़ करी हो लाइफ में कि वो पहले ऐसा था, उसके बाद उसकी लाइफ में ये ये चेंजेस आ गए, कुछ ऐसी कुछ केस स्टडी अगर आप शेयर कर सकते हो तो।
ठीक, मैं अपना अपना ही शेयर कर देता हूँ, ठीक है, ठीक है।
बेस्ट है। हाँ।
मतलब मैं मे, मेरी बिटिया है, मैं उसके साथ ये करता हूँ, ठीक है।
हम्म।
मतलब हम मंदिर जाते हैं, वहाँ जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ वीकेंड में क्या होता है कि वहाँ पे हिंदी क्लासेस चलती है मंदिर में, तो एवरी वीकेंड हम लोग मंदिर जाते हैं वहाँ पे, ठीक है।
हम्म।
तो सबसे पहले दर्शन करते हैं, फिर हम लोग क्लास में जाते हैं, बिटिया अपनी क्लास कर, करती है, उसके बाद हम लोग घर आते हैं। तो मैं ये टेक्निक जो है बच्चे के साथ अपने करता हूँ, बी विक्टोरियस, ठीक है। अभी उसका हिंदी का एग्ज़ाम हुआ था तो उसके 62 मार्क्स आए थे 60 में, ठीक है।
हम्म।
<laughs> तो मैं अभी यहाँ पे था जब आया था, तो मेरी वाइफ ने जब भेजा मुझे तो मुझे लगा शायद गलत हो गया है ना, 62 में 60 आए होंगे।
हम्म। हाँ।
तो मैंने उसको उनको पूछा कि 62 कैसे आ गए, मतलब 60 का एग्ज़ाम था ना। तो she was like कि नहीं, वो उतने उसने इतना अच्छा किया था कि उसको 62 मार्क्स मिले, ठीक है। फिर ऐसे ही स्कूल में भी जो है मतलब बड़े सारे उसके अवार्ड आए, इस तरीके की चीज़ें। तो वो एनर्जी लेवल पे ना आप वो चीज़ें कर रहे हैं, परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। हम क्या करते हैं ना, बहुत सारे रेमेडीज़ ये वो बहुत सारे चक्कर में फंस जाते हैं, एनर्जी को समझते नहीं है, ठीक है। अगर आप, मैं वही कह रहा हूँ कि जो भगवान शिव ने ये दिया है, ये इतना पावरफुल है एनर्जी लेवल पे, और जब आपकी एनर्जी अच्छी है, आपने अपने बच्चे की एनर्जी अच्छी कर दी, तो फिर गड़बड़ कहाँ से होगा ना, मतलब गड़बड़ होने की चांसेस ही नहीं।
राइट, तो हमको एनर्जी की फ्रीक्वेंसी समझनी बहुत जरूरी है।
फ्रीक्वेंसी एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
डन, ओके। हाँ, आप कुछ रह गया तो आप बताइए इसमें।
हाँ, एक स्वास्तिक की बात कर लें, ठीक है, ठीक है।
हाँ हाँ, स्वास्तिक रह गया था वहाँ।
अब जैसे घर में जैसे vaastu है, तो vaastu में जैसे क्या है कि देखिए स्वास्तिक एक बहुत ही पावरफुल चीज़ है, लेकिन जब हम स्वास्तिक बनाते हैं तो उसके बनाते समय आपकी एनर्जी कैसी है और उसको किस फॉर्म में हम बना रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। यूनिवर्स में कोई भी एनर्जी जो क्लॉकवाइज मूव करती है वो पॉजिटिव एनर्जी है, जो एंटी क्लॉकवाइज मूव करती है वो नेगेटिव एनर्जी है, ठीक है। जब हम सांस भी लेते हैं, जब आप सांस ले रहे हैं आपकी नाभि ऊपर जा रही है, पेट ऊपर जा रहा है, फिर यहाँ से ना वो टर्न होता है और टर्न होके फिर ऊपर जाता है। तो ये जो मूवमेंट है ना ऐसा है, तो ये क्लॉकवाइज मूवमेंट।
हम्म।
जब आप अपने शरीर में वो क्लॉकवाइज मूवमेंट स्टैब्लिश करते हैं तो आपकी एनर्जी पॉजिटिव होनी शुरू होती है। घर में भी हमारे ऐसा है कि जो घर की एनर्जी है वो क्लॉकवाइज अगर नहीं है तो फिर घर में वास्तु दोष है। अगर घर की एनर्जी क्लॉकवाइज है तो वो वास्तु दोष नहीं रहता है।
ओके।
डोर जो है, जो हमारा घर है वो यूनिवर्स में एनर्जी लेवल पे दो जगह से कनेक्टेड है। एक हमारा मेन डोर हो गया, एक हमारा नॉर्थ ईस्ट हो गया, ठीक है। बस मेन डोर की बात कर लेते हैं और नॉर्थ दोनों की बात कर लेते हैं। तो जो स्वास्तिक, मान लीजिए आपका मेन डोर अच्छी जगह पे नहीं है, अगर अच्छी जगह पे है तो घर का सेवेंटी परसेंट वास्तु ऐसे ही सही हो गया, ठीक है।
हम्म।
आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं। जो एक जोन जो होते हैं, मार्किंग होते हैं, अगर वहाँ पे आपका डोर अच्छी जगह पे है तो अच्छा हो गया, नहीं हुआ तो क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके और भी वास्तु रेमेडीज़ हैं। हम लोग के यूट्यूब चैनल, मतलब हमारे यूट्यूब चैनल पे जो है मैंने फ्री का पूरा का पूरा वास्तु कोर्स पढ़ाया, जाके आप वहाँ पे पूरा का पूरा सीख सकते हैं, वो परफॉर्म कर सकते हैं। बट एक सिंपल रेमेडी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, कि स्वास्तिक बनाइए।
ठीक है।
घर के मेन डोर पे जब आप स्वास्तिक बनाएंगे, स्वास्तिक जो है रिप्रेजेंटेशन है क्लॉकवाइज एनर्जी का, ठीक है। तो जब अगर घर का एंट्रेंस अगर एंटी क्लॉकवाइज एनर्जी अगर एब्जॉर्ब कर रहा है, तो जब आपने स्वास्तिक बना दिया तो वो उसको रोकना शुरू कर देता है, ठीक है। क्योंकि जब वो एनर्जी एंटी क्लॉकवाइज घर में आती है तब घर की एनर्जी जो क्लॉकवाइज मूव कर रही है वो एंटी क्लॉकवाइज मूव करना शुरू करती है, तब आपके जीवन में समस्या आनी शुरू होती है, ठीक है। कैसे बनाएंगे स्वास्तिक? अगेन हमारी जो पृथ्वी तत्व है, ठीक है, लॉन्ग टर्म रिजल्ट, ये इसी को यूज़ करना है हमें, ठीक है, अनामिका उंगली को, और सगुन में बनाना है। सांस खींचा मतलब उसमें कोई और एनर्जी मिक्स नहीं होनी चाहिए। सांस खींचा आपने, नीचे से लेके ऊपर गए, ये हो गया, फिर इधर से इधर, ठीक है, लेफ्ट से राइट, ये आपने प्लस बना दिया, यहाँ लेफ्ट से राइट आप गए, फिर यहाँ पे आप नीचे एक लाइन खींची, फिर दूसरा वाला जो था वहाँ पे एक लाइन खींची, यहाँ पे एक लाइन और यहाँ पे एक लाइन, बन गया स्वास्तिक। फिर जहाँ पे आपने एंड किया वहाँ पे एक बिंदी, एक बिंदी, एक बिंदी, एक बिंदी।
हम्म।
जब आप इस तरीके से बना रहे हैं तो आप उसके क्लॉकवाइज मूवमेंट को भी उसमें बना रहे हैं। आप देख रहे हैं कैसे ये ऊपर गया, इधर गया, फिर इधर गया, इधर, मतलब पूरा का पूरा जो मूवमेंट है वो क्लॉकवाइज ही हो रहा है स्वास्तिक का।
आ, ओके।
और साथ में जब आपने अपने सगुन में बनाया, सांस खींच के बनाया, तो अब क्या हुआ कि उसमें कोई एनर्जी नहीं गई, वो प्योर स्वास्तिक बन गया, ठीक है। अब वो क्या करेगा, उस जगह की एनर्जी को बढ़ाना शुरू करेगा, जो एंटी क्लॉकवाइज एनर्जी आ रही है उसको ब्लॉक करना शुरू करेगा, ठीक है। ऐसे ही स्वास्तिक आप अपने साउथ ईस्ट में बना सकते हैं, आ, अपने नॉर्थ ईस्ट में बना सकते हैं। तो स्वास्तिक को अगर इस तरीके से आप बनाएंगे और इस पर्पस से बनाएंगे तो वो बहुत अच्छा रिजल्ट देगा।